नमस्कार दोस्तों, सरिता की रसोई में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं आज हमने बहुत खस्ता और कुरकुरा और मीठा रेसिपी बनाया है। तो ये रेसिपी बहुत अच्छी है और सभी को पसंद आने वाली है और ये बहुत फ़ायदेमंद है। और जिसको शुगर वगैरह होता है ना, वो भी इस रेसिपी को, मतलब ये जो डिश है, इसको खा सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं और हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। तो ये हमने शकरकंद लिया है और ये तीन हमने शकरकंद लिया है। ये वज़न में आधा किलो होगा। और एक कटोरी हमने सूजी लिया है और एक कटोरी हमने चीनी लिया है। तो मीठा आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। और ये शकरकंद ना देखने में ऊपर से छिलके इसके काले काले से लग रहे हैं और ये अंदर से एकदम साफ़ है। देखिए हमने इसका छिलका उतार दिया है। अब इसको हम घिस लेंगे। तो ये बारीक वाले की तरफ से घिसेंगे, बारीक वाले की तरफ से ना ये जल्दी पक जाएगा। तो इसी तरह से हम घिस लेंगे। और अगर आप झटपट बनाना चाहते हैं ना जल्दी से, जैसे कोई बिना झंझट के, तो इस तरह से बनाएंगे ना तो बहुत जल्दी बन जाएगा। तो लीजिए सारा हमने घिस लिया और हम इधर गैस की तरफ आ गए। हमने कढ़ाई रख दिया और कढ़ाई में हम एक चम्मच के करीब घी डाले हैं। आप लोग चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसके बाद ये जो हमने घिसा है ना शकरकंद, इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे। और हाँ, एक ज़रूरी बात कि आप लोग ना शकरकंद को ना घिसते डाल घिस के और तुरंत कढ़ाई में डालिएगा, क्योंकि इसको छोड़िएगा नहीं, ये काला बहुत जल्दी हो जाता है घिसने के बाद। और आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको पानी में डाल देंगे घिस के, तो पानी में डालने से इसका जो पोषक तत्व है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए पानी में नहीं डालिएगा, तुरंत घिसिएगा, तुरंत कढ़ाई में डाल दीजिएगा। तो लीजिए दो मिनट भूनने के बाद मैंने एक गिलास इसमें दूध डाला है। दूध डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको ना दूध जो है वो रूम टेम्परेचर का था, ना ज़्यादा गर्म था ना ज़्यादा ठंडा था। आ, तो उनमें उबाल आने के बाद हम एक कटोरी जो चीनी लिए थे ना वो चीनी भी डाल देंगे। और चीनी जब मेल्ट हो जाएगा ना, इसके बाद इसमें हम सूजी डालेंगे। तो देखिए थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके सूजी डालेंगे। एक बार में मत डालिएगा, नहीं तो इसमें ना गुठलियाँ पड़ जाएगी, मतलब एक जगह कहीं सूजी का डो इकट्ठा हो जाएगा। तो लीजिए इसी तरह हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे।
देख सकते हैं ना, फैला फैला के इसको हम एक कटोरी सूजी को हमने तीन बार में डाला, थोड़ा थोड़ा करके, और डालते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा, क्योंकि अगर हाई रखेंगे तो दूध जो है जल्दी से जल जाएगा, मतलब ख़त्म हो जाएगा और ये सूजी अच्छे से पक नहीं पाएगा। तो लीजिए, हमने ना एक चम्मच इसमें सौंफ डाला है। सौंफ डालने से बहुत अच्छी इसमें स्वाद भी आता है और पाचक भी, जो सौंफ है ना बहुत अच्छा होता है खाने में और इसमें अच्छा भी लगता है सौंफ। तो लीजिए, इसको मिक्स करते करते देखिए एकदम डो के फॉर्म में आ गया है ये। तो इसी तरह हो जाना चाहिए बिल्कुल। और इसको हम किसी बर्तन में निकाल दिए हैं देखिए, और ये ठंडा हो गया है, जिससे एकदम बिल्कुल पूरा ठंडा नहीं हुआ है, हाथ से छूने में थोड़ा थोड़ा गर्म है। तो बस इसी स्टेज पे इसको हाथ में ऑयल लगा के या फिर घी लगा के अच्छे से इसको मसल लीजिएगा, जैसे आटा गूंदते हैं ना उसी की तरह ऐसे गूंद लीजिएगा। और देखिए इस तरह से चिकना कर लीजिएगा अच्छे से। और इसमें ना दो चम्मच के करीब मैदा डाल देंगे, क्योंकि ये जो ना कढ़ाई में जाने के बाद फटेगा नहीं, थोड़ी सी इसकी बाइंडिंग हो जाएगी। तो बस दो चम्मच डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालिएगा। तो लीजिए देख सकते हैं हमने दो चम्मच ही डाला था। इसके बाद इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, देख सकते हैं ना आटे जैसा हो गया बिल्कुल। अब इसमें से हम छोटी छोटी लोइयाँ निकालेंगे। देखिए हाथ पे हमने छोटा सा थोड़ा सा घी लगा दिया है और छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ेंगे और इसको इस तरह से भी बना सकते हैं। और एक दूसरा भी तरीका है, उस तरह से भी हम बता रहे हैं आप लोग को, बताएंगे। तो लीजिए देखिए आप लोग को जिस तरह से आसानी पड़े उस तरह आप लोग बना लीजिएगा। तो लीजिए देखिए, और हाँ इसको थोड़ा मोटा ही रखते हैं, बिल्कुल पतला नहीं करते हैं। तो देख सकते हैं थोड़ा सा किनारों से सेट कर देंगे और लीजिए ये बनके तैयार हो गया। और एक तरीका हम और बता रहे हैं आप लोग को। तो लीजिए बड़ा सा लोई तोड़ेंगे और थोड़ा सा सूखा मैदा लगा के और इसको ना प्लेटफॉर्म पे ही इसको मोटी सी जैसे रोटी बेलते हैं ना, जिसको हथरोटियाँ बोलते हैं, उस तरह से इसको बेल लेंगे। देख सकते हैं थोड़ा थिक रखिएगा, ज़्यादा पतला नहीं करना है बिल्कुल। लीजिए अब इस तरह से कोई पैना, कटोरी, ग्लास या फिर किसी चीज़ का ढक्कन हो, देख सकते हैं इतना मोटा हमने रखा है। अब इसको हम निकालेंगे किसी, देखिए ये गिलास लिया है हमने और इसी से एक इसकी किनारी बहुत तेज़ है, तो देखिए इस तरह से, और इस तरह से निकालने से ना ये एक साइज़ का बनेगा।
देखिए तो इसी तरह से हम सारा बनाएंगे। आप लोग को जैसे आसानी पड़े आप लोग वैसे बना लीजिएगा। और इसका थिकनेस देख सकते हैं इतना मोटा है। तो इसी तरह से हमने और भी बना लिया है और इसको हम फ्राई करेंगे। तो देखिए इधर हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है और तेल हमने रख दिया था गर्म होने के लिए। तो एक बार में आप लोग की कढ़ाई में जितना आए आप उतना डाल दीजिएगा। तो देख सकते हैं हमने तीन डाला है। और ये देखिए इसको डालने के बाद तुरंत नहीं छेड़ना है, ये ना डालने के बाद अपने आप थोड़ी देर के बाद ऊपर आ जाएगा। फिर इसको पलटिएगा, एक तरफ पकाने के बाद ही दूसरी तरफ इसको पलटिएगा। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। और हाँ एकदम फूला फूला बनता है, इतना फूलता है ना कि अपने आप फट जाता है। देख सकते हैं दूसरे वाला फटा है। तो इसी तरह से सारा बनता है और बहुत अच्छा लगता है। आप लोग जब गरम गरम में इसको छुएंगे ना तो ये एकदम सॉफ्ट होएगा और जैसे ही ठंडा होता है ये थोड़ा सा मतलब कुरकुरा हो जाता है। तो लीजिए इसी तरह से हम सारा बनाएंगे। देखिए कितना फट गया ये। तो बस अब हम इसको निकाल लेंगे और ये एक एक फूलेगा एकदम अच्छी तरीके से। तो इनको हम निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारा फ्राई करेंगे। तो सीधे हम बनाते जाएंगे और कढ़ाई में डालते जाएंगे। देखिए कितना सॉफ्ट है। और हाँ निकालने के बाद ये थोड़ी देर बाद ना थोड़ा सा जैसे कुरकुरा होता है वो खस्ता वैसे हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। इसमें सूजी डला है ना, सूजी की वजह से ये बहुत कुरकुरा सा लगता है खाने में। तो हमने दूसरी बैच का भी डाल दिया, दूसरी बैच में हमने चार डाला है। तो देखिए इसी तरह से हम सारा फ्राई करते जाएंगे। देख सकते हैं एक एक करके हमने सारा फ्राई कर लिया है और ये लास्ट बार का है। और देख सकते हैं गुब्बारे की तरह एकदम फूला है, कोई कह नहीं सकता कितना जैसे लग रहा है ना गोल गप्पे है। देखिए इस तरह से, देखिए देख सकते हैं ना एक एक फूलता है, इतना अच्छा फूलता है ना कि हम क्या बताएं। एक बार आप लोग इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। जो शकरकंद खाता नहीं होगा ना वो भी खाना पसंद करेगा इसको। देखिए ये लास्ट बार का था तो काट काट के हमने बेल बेल के जो काट काट के निकाला था हमने इसको एक ही बार में एक बना के तैयार कर लिया। हमने कहा चलो एक बार में बड़ा ही बना देते हैं। तो लीजिए अब सारा हमने फ्राई कर लिया। आप चलिए देख सकते हैं इस तीन शकरकंद में हमने इतना सारा बनाया है। और आप लोग को अगर वीडियो पसंद आई हो ना तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। तो आप लोग अपने घर में ज़रूर से बनाइएगा और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, अपने बच्चों सभी को खिलाइएगा। बच्चे शकरकंद नहीं खाते हैं तो शकरकंद बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो बच्चों को खिलाना बहुत ज़रूरी होता है है तो इसलिए आप लोग इस तरह से बच्चों को बना के खिलाएंगे ना तो बच्चे मना भी नहीं कर पाएंगे और उनको विटामिन भी मिलता रहेगा उनके शरीर के लिए। तो आप लोग इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा और मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।